So hello guys, कैसे हो आप सब? I hope आप लोग अच्छे होंगे। दोस्तों आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप Voice Command से अपने फोन को कंट्रोल कर सकते हो। यानी गाइस अब आप बहुत ही आसानी से Voice Command से अपने फोन को कंट्रोल कर सकते हो, अपने फोन को ऑपरेट कर सकते हो। सिर्फ आपको अपने फोन को Voice Command देना होगा और गाइस जो भी चीज आप बोलोगे आपका फोन ऑटोमेटिक वो करेगा, ठीक है। जैसे यहाँ पे मैं आपको थोड़ा सा सैंपल दिखा देता हूँ। फाइल मैनेजर, तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो फाइल मैनेजर ओपन हो चुका है। Back, settings, back, camera, back, notification, back. तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो Voice Command से हमारा फोन कंट्रोल हो रहा है। यानी गाइस जो भी कमांड हम अपने फोन को दे रहे हैं वो काम कर रहा है। इस तरह गाइस आप बहुत ही आसानी से अपने फोन को Voice Command से ऑपरेट कर सकते हो। जो भी देखेगा एक बार जरूर चौंक जाएगा। वीडियो आज का काफी इंटरेस्टिंग है, काफी मजेदार है, तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि वीडियो को पूरा जरूर देखेगा। और गाइस अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आप ये जरूर बताना कि आप किस कंपनी का फोन यूज करते हो, जिससे गाइस मुझे ये पता चलेगा कि जो मेरे व्यूवर्स हैं वो किस कंपनी का फोन सबसे ज्यादा यूज करते हैं, जिससे उस फोन से रिलेटेड मैं आपको ज्यादा से ज्यादा वीडियो दे पाऊं, ठीक है। अब चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आप दोस्तों आपको सबसे पहले अपने फोन के प्ले स्टोर में जाना है और यहां पे आपको सर्च करना है Voice access, ठीक है। और गाइस आपको यहां से इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेना है। गाइस ये गूगल का ऑफिशियल एप्लीकेशन है। गाइस ये काफी अच्छे से वर्क करता है, ठीक है। सिंपली आपको एप्लीकेशन को इंस्टॉल करके ओपन करना होगा और यहाँ पे आपको कुछ परमिशन अलाउ करने हैं, ठीक है। सबसे पहले आपको यहाँ पे डाउनलोडेड सर्विसेज पे क्लिक करना होगा और गाइस इस एप्लीकेशन का एक्सेस यहाँ पे आपको दे देना है, ठीक है। अब आपको यहाँ पे अलाउ कर देना है। इसके बाद गाइस आपको यहाँ पे बैक आना है। बैक आने के बाद गाइस आपको यहाँ पे इसको कंटिन्यू पे क्लिक करना है। आप दोस्तों आपको यहाँ पे दो ऑप्शन मिलेगा, ठीक है। आपको सिंपली यहाँ पे दूसरा वाला ऑप्शन टिक करना है और यहाँ पे आपको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है, ठीक है। अब आपको फिर से अलाउ कर देना है, फिर से आपको यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक करना है। इस तरह गाइस आपको यहाँ पे कंटिन्यू करके इसको फिनिश कर देना है, ठीक है। गाइस इस एप्लीकेशन का जो सेटअप है वो कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। अब गाइस आप इससे बहुत ही आसानी से Voice Command दे के अपने फोन को ऑपरेट कर सकते हो। सिंपली गाइस आपको इस एप्लीकेशन को ओपन करना होगा एक बार, ठीक है। जैसे यहाँ पे ये एप्लीकेशन इंस्टॉल है, इस पे हम क्लिक करते हैं। अब गाइस यहाँ पे आपको बोलना है जो भी चीजें आप करना चाहते हो। सेटिंग्स, तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो सेटिंग ओपन हो चुका है। Back, Play Store, back, notification, back, YouTube, बैक, स्क्रॉल डाउन। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो स्क्रॉल डाउन हो चुका है। Scroll up, scroll up. वैसे गाइज मैं आपको बता दूं कि ये जो एप्लीकेशन है ये काफी प्रॉपर वर्क करता है, काफी अच्छे से काम करता है। लेकिन आपको एक चीज का ध्यान देना हो कि जो भी चीजें आप बोलोगे गाइज वो करेक्ट होना चाहिए, ठीक है। बैक, अगर आप थोड़ा सा भी स्पेलिंग मिस्टेक करोगे तो दोस्तों ये वर्क नहीं करेगा, ये कंफ्यूज हो जाएगा, ठीक है। गाइज जो भी चीज आप बोलोगे वो क्लियर होना चाहिए तभी ये काम करेगा, ठीक है। थोड़ा सा भी आपने देखा कि मैंने वर्ड को आ, गलत तरीके से बोला या फिर प्रोनाउंसिएशन गलत किया तो गाइज वो चीज ओपन नहीं हुआ, ठीक है। तो अगर आप इसको यूज करना चाहते हो तो आपको इंग्लिश करेक्ट बोलना होगा तभी ये काम करेगा, ठीक है। बैक, होम। गाइज इस तरह आप बहुत ही आसानी से Voice Command देके अपने Phone को operat कर सकते हो। है तो ये काफी अच्छा एप्लीकेशन, लेकिन गाइज इसके लिए आपको करेक्ट इंग्लिश बोलना होगा। जो भी चीजें यहाँ पे फोन में लिखा है सेम वही चीज जब तक आप नहीं बोलोगे तब तक ये ओपन नहीं होगा। जैसे यहाँ पे ये सेटिंग्स है, अगर आप सेटिंग्स की जगह पे सेटिंग ओनली बोलोगे तो ये ओपन नहीं होगा। सेटिंग, तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो ये कंफ्यूज हो गया, ठीक है। अगर हम यहाँ पे सेटिंग्स बोलते हैं तो ये ओपन हो जाएगा। सेटिंग्स, सेटिंग्स, आप यहाँ पे देख सकते हो सेटिंग ओपन हो चुका है, ठीक है। इस तरह गाइस आप बहुत ही इजी वे में इसको यूज कर सकते हो, लेकिन आपको करेक्ट कमांड देना होगा, ठीक है। उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दो यार। चैनल पे नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि मैं ऐसे ही नए एप्लीकेशन से रिलेटेड, नए नए ट्रिक से रिलेटेड वीडियो बनाता रहता हूं। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।